बहुत ही तेज़ी से संक्रमित होने वाला वायरस को चिंपैंजी में डाला जाता है एक्सपेरिमेंट के लिए। इस वायरस का नाम है रेज वायरस। अगर इस वायरस से कोई भी इन्फेक्टेड हो जाए तो उसके अंदर का अग्रेशन और गुस्सा इतना बढ़ जाएगा कि वो अपनों को मारने में भी बिल्कुल नहीं झिझकेगा। कुछ एनिमल एक्टिविस्ट उसी रिसर्च सेंटर में जाते हैं जहाँ कई सारे इन्फेक्टेड चिंपैंजी हैं। इन लोगों को लग रहा है कि इस सेंटर में चिंपैंजी के साथ अत्याचार हो रहा है। इन चिंपैंजी को आज़ाद करने के लिए ये लोग यहाँ आए हैं। जब उनमें से एक पिंजरे को खोलने की कोशिश कर ही रहा होता है, तभी वहाँ एक डॉक्टर आ जाता है। इससे पहले वो डॉक्टर सिक्योरिटी को यहाँ बुलाए, वो एक्टिविस्ट उसे ऐसा करने से रोक लेते हैं। डॉक्टर उन सबको बताता है कि ये चिंपैंजी इन्फेक्टेड है और इनकी बीमारी का इलाज अभी तक हमें मिला नहीं है। ये लोग जब तक डॉक्टर की बात समझ पाते, इतने में एक एक्टिविस्ट पिंजरे को खोल देती है। और दोस्तों, गुस्से से भरा चिंपैंजी पिंजरे से बाहर आकर उसी पर अटैक कर देता है जिसने उसे आज़ाद करने का सोचा था। दोस्तों, करीब 10 से 12 सेकंड में वो एक्टिविस्ट भी गुस्से से भर जाती है और बिल्कुल ज़ोंबी की तरह बिहेव करने लगती है। डॉक्टर बाकी बचे दोनों एक्टिविस्ट को उस लड़की को मारने के लिए बोलता है, लेकिन तब तक बहुत देर हो चुकी होती है। वो लड़की और चिंपैंजी बाकी बचे तीनों को भी इन्फेक्टेड कर देते हैं और इस तरह यहाँ से शुरुआत होती है रेज वायरस की, जो पूरे यूनाइटेड किंगडम में तेजी से फैल जाता है और इंसानियत के पतन की शुरुआत होती है। करीब 28 दिनों बाद हम देखते हैं कि जिम नाम के आदमी को होश आता है, जो कि पिछले 28 दिनों से कोमा में था। उसका एक्सीडेंट हुआ था, जिसकी वजह से वो कोमा में जा चुका था। अब उसे होश आया है। अपने चारों तरफ इतनी शांति देख उसे कुछ अजीब सा लगता है। वो हॉस्पिटल में इधर उधर देखता है, उसे कोई नजर नहीं आता। जिम हॉस्पिटल से बाहर निकलता है। उसे बिल्कुल भी आइडिया नहीं है कि करीब पिछले एक महीने में इस शहर में हुआ क्या है। जिन सड़कों पर लोगों की भीड़ हुआ करती थी, वहां अब खामोशी के अलावा कुछ नजर नहीं आ रहा। कुछ घंटों तक घूमने के बाद जिम एक चर्च में पहुंचता है, जहां उसे हॉल में बहुत सारे लोग नजर आते हैं जो बेसुध होकर एक दूसरे के ऊपर सो रहे हैं, मानो जैसे कोई डेड बॉडीज हों। तभी जिम को चर्च का फादर नजर आता है। जब फादर जिम के पास पहुंचता है तो जिम को फादर की हालत ठीक नहीं लगती। फादर जिम पर अटैक करने की कोशिश करता है, तभी बाकी के लोग भी अपनी नींद से उठ जाते हैं। जिम बड़ी मुश्किल से इन सब इन्फेक्टेड लोगों से बचकर वहां से भागता है। काफी देर तक भागने के बाद दो अनजान लोग जिम को इन इन्फेक्टेड लोगों से बचाते हैं। वो दोनों हैंडमेड बॉम्ब के जरिए इन्फेक्टेड लोगों से बचने में कामयाब हो जाते हैं। अभी जिन लोगों ने जिम को इन्फेक्टेड लोगों से बचाया है उनका नाम है सेलेना और मार्क। जिम सेलेना से पूछता है कि आखिर यहाँ हुआ क्या है और क्यों ये सब लोग ज़ोंबी की तरह बन चुके हैं। सेलेना उसे सब बताती है कि कैसे एक इन्फेक्शन पूरे यूनाइटेड किंगडम में फैला और सब लोग इसके शिकार बन गए और हो सकता है कि शायद उनके अलावा अब कोई नॉर्मल इंसान बचा भी ना हो।
आज के दिन तक ना तो यहाँ कोई आर्मी है और ना ही कोई गवर्नमेंट। जिम के लिए सारी बातें बहुत चौंकाने वाली होती है। वो अपने पेरेंट्स को देखना चाहता है। मार्क उसे बताता है कि कोई चांस ही नहीं कि तुम्हारे माँ बाप सही सलामत होंगे, लेकिन जिम के काफ़ी रिक्वेस्ट करने के बाद अगले दिन वो तीनों निकल पड़ते हैं जिम के घर की तरफ। घर पहुंचकर जिम को अपने माँ बाप की डेड बॉडीज मिलती है। उन लोगों को शैतान बन जाने की बजाय मर जाना ज़्यादा ठीक लगा। जिम को अपने पेरेंट्स के चले जाने का बहुत दुख होता है। सेलेना डिसाइड करती है कि शाम होने वाली है, आज रात हम जिम के घर पर ही रुकेंगे। करीब आधी रात में जिम अपने बचपन की पुरानी वीडियोस देख रहा होता है। अचानक विंडो से कुछ इन्फेक्टेड लोग जिम पर अटैक कर देते हैं। फॉर्चुनेटली सेलेना और मार्क इस बार भी जिम को उन लोगों से बचा लेते हैं, लेकिन अनफॉर्चुनेटली मार्क के हाथ पर एक घाव हो जाता है जो कि इन्फेक्टेड पर्सन से उसे लगा है। सेलेना बिना टाइम वेस्ट करे मार्क को जान से मार देती है। सेलेना और जिम जल्दी उस घर से निकल जाते हैं क्योंकि उन्हें डर है कि यहाँ और भी इन्फेक्टेड लोग आ सकते हैं। काफ़ी देर चलने के बाद जिम को एक बिल्डिंग में कुछ लाइट्स ब्लिंक करती हुई नजर आती हैं। वो दोनों उस बिल्डिंग में जाते हैं। ऊपर जाते वक्त सेलेना देखती है कि कई सारे इन्फेक्टेड लोग उनके पीछे बिल्डिंग में आ रहे हैं। सेलेना और जिम जितना तेजी से हो सके उतना तेजी से ऊपर की तरफ भागते हैं। कुछ फ्लोर्स के बाद उन्हें एक आदमी नजर आता है जिसने अपने आप को अच्छे से कवर कर रखा है। वो उन्हें अपने फ्लैट नंबर बताता है जहां सेलेना और जिम जा सकते हैं। सेलेना, जिम और वो आदमी इन्फेक्टेड लोगों से बचते हुए उस फ्लैट में एंट्री लेते हैं। अभी जिस आदमी ने इन्हें प्रोटेक्ट करा है उसका नाम है फ्रैंक और उसकी एक बेटी भी है जिसका नाम है हाना। फ्रैंक ने इन्फेक्शन के फैलने के बाद अब कोई नॉर्मल इंसान देखा है। उसे सेलेना और जिम से मिलकर काफ़ी खुशी होती है और उनका वो अच्छे से वेलकम भी करता है, जैसे वो दोनों उसके घर के मेहमान हो। अगले दिन फ्रैंक उन दोनों को एक प्री रिकॉर्डेड ब्रॉडकास्ट रेडियो पर सुनाता है, जिसमें मिलिट्री के कुछ लोगों ने एक कैंप बनाया है मैनचेस्टर में, जहां और भी कई नॉर्मल लोग हैं और उनके पास वेपन भी हैं, जिसके जरिए वो लोग अपने आप को इन्फेक्टेड लोगों से प्रोटेक्ट भी कर पा रहे हैं। फ्रैंक को लगता है कि अगर उन्हें इस मुसीबत से बचना है तो उन्हें मैनचेस्टर में मौजूद इस आर्मी कैंप में जाना होगा, फिर शायद वो जिंदा रह पाएंगे। सेलेना पहले इसके लिए मना करती है, लेकिन कोई और ऑप्शन ना होने के कारण वो भी मैनचेस्टर जाने के लिए रेडी हो जाती है। अगले दिन फ्रैंक एक टैक्सी का जुगाड़ करता है और सब निकल पड़ते हैं मैनचेस्टर की तरफ, जहां पहुंचने में उन्हें दो दिन का टाइम लग सकता है। पूरे दिन के सफर के बाद उन्हें अंडरपास नजर आता है। फ्रैंक ये बात बखूबी जानता है कि टनल के अंदर खतरा हो सकता है, फिर भी वो गाड़ी लेकर अंदर जाता है और उन्हें कई सारी गाड़ियां और मलबा नजर आता है। फ्रैंक मलबे के ऊपर से अपनी टैक्सी निकालता है और जैसे ही वो स्क्रैप एरिया को क्रॉस करते हैं, उनकी टैक्सी का एक टायर पंचर हो जाता है। और इससे भी खतरनाक बात यह है कि टनल के दूसरी तरफ से कई सारे इन्फेक्टेड लोग उनकी तरफ दौड़े चले आ रहे हैं।
हैना को छोड़कर बाकी सारे गाड़ी का एक हिस्सा उठाते हैं और हैना पूरी स्पीड से टायर को चेंज करती है और बिल्कुल एंड मोमेंट पर वो सब लोग इन्फेक्टेड लोगों से बचकर वहाँ से चले जाते हैं। इसके बाद उन्हें एक सिटी में डिपार्टमेंटल स्टोर मिलता है, जहाँ से वो लोग खाने पीने का सामान लेते हैं, क्योंकि अभी उन्हें एक और दिन का सफ़र करना है। खाने का सामान लेने के बाद उन्हें एक खूबसूरत सा स्पॉट नज़र आता है, जहाँ वो लोग खाना खाते हैं। रात होती है। फ्रैंक को छोड़कर जिम, सेलेना और हाना खुले आसमान के नीचे सोते हैं, लेकिन उन्हें वहाँ सोने के लिए नींद की गोलियों की ज़रूरत पड़ती है। अगली सुबह कार के हॉर्न की आवाज़ से जिम की आँख खुलती है। वो देखता है कि उसके अलावा सब जाने के लिए कार में बैठ चुके हैं। वो भी जल्दी से कार में जाकर बैठ जाता है। आधा दिन कार चलाने के बाद फ्रैंक मैनचेस्टर सिटी में पहुँचता है, जहाँ उन्हें आर्मी वाले मिलने के लिए बोल रहे थे। सिटी के एंट्रेंस पर कई सारे ब्लॉक्स और गाड़ियाँ खड़ी हुई हैं। फ्रैंक गाड़ी को एक सेफ़ जगह पर पार्क करता है और वो लोग आर्मी वालों को ढूँढने लग जाते हैं। उन सबको वहाँ पर कोई नज़र नहीं आता। इस बात पर फ्रैंक को बहुत गुस्सा आती है, क्योंकि उसे समझ नहीं आ रहा कि अब आगे करना क्या है। फ्रैंक एक इन्फेक्टेड पर्सन की बॉडी देखता है जो एग्जैक्टली उसके ऊपर है और अनफॉर्चुनेटली उसके खून की एक बूंद फ्रैंक की आँखों में गिर जाती है और 15 से 20 सेकंड में उस वायरस का असर फ्रैंक में देखने को मिलता है। फ्रैंक अपनी बेटी को अपने से दूर करता है। सेलेना समझ जाती है कि फ्रैंक इन्फेक्टेड हो चुका है, लेकिन अभी इतनी हिम्मत किसी में नहीं है उनमें से कोई फ्रैंक को मार दे। इससे पहले फ्रैंक उन लोगों पर अटैक करे, कुछ आर्मी वाले आकर फ्रैंक को मार डालते हैं। और दोस्तों, हैना के लिए ये उसकी ज़िंदगी का सबसे बुरा और डरावना समय होता है। देखा जाए दोस्तों, अगर ये आर्मी वाले पाँच मिनट भी पहले आ गए होते तो फ्रैंक ज़िंदा होता। खैर, सोल्जर्स उन तीनों को फ्रैंक की बॉडी से दूर रहने को बोलते हैं और उन सबको अपने बेस पर ले जाते हैं, जहाँ जिम, सेलेना और हैना की मुलाकात मेजर हेनरी वेस्ट से होती है, जो उन्हें इस बात की तसल्ली देता है कि अब वो लोग एक सेफ़ जगह पर आ चुके हैं या उन्हें इन्फेक्टेड लोगों से कोई खतरा नहीं है। सेलेना को फ्रैंक के मरने का काफ़ी दुख होता है, क्योंकि उसका मानना यह है कि हैना की देखभाल फ्रैंक से अच्छा कोई और नहीं कर सकता। कुछ देर बाद जिम हेनरी से बात करता है। हेनरी की सबसे बड़ी चिंता इस बात को लेकर है कि आखिर इस इन्फेक्शन का इलाज क्या है। इसके अलावा वो जिम को ये भी बताता है कि ये पूरा मेंशन चारों तरफ़ से लैंडमाइन से घिरा हुआ है, ताकि कोई भी इन्फेक्टेड पर्सन उनके बेस की तरफ़ आए तो उन्हें पता चल जाए। हेनरी जिम को पूरे मेंशन का एक क्विक टूर देता है ताकि जिम को यहाँ के बारे में बेसिक जानकारी मिल सके। इसके अलावा उन्होंने एक इन्फेक्टेड सोल्जर को भी कैद कर रखा है, जिसका नाम मेलर है, ताकि उसके ऊपर एक्सपेरिमेंट कर इस इन्फेक्शन का इलाज ढूंढा जा सके।
रात को डिनर करते वक्त एक लैंडमाइन ब्लास्ट होता है। सोल्जर समझ जाते हैं कि इन्फेक्टेड लोग उनके मेंशन के आसपास आ चुके हैं, लेकिन इन इन्फेक्टेड लोगों को मारना सोल्जर के लिए ज़्यादा मुश्किल का काम नहीं होता। इन्फेक्टेड लोगों को मारने के बाद एक सोल्जर सेलेना से बदतमीजी करने लग जाता है। तभी हेनरी वहां आता है और अपने सोल्जर को वार्न करता है ताकि ऐसी हरकत दोबारा ना हो सके। हेनरी सेलेना से अपने सोल्जर की हरकत के लिए माफ़ी मांगता है। जिम हेनरी को कहता है कि आपका बहुत शुक्रिया, आपने हमें यहाँ रखा, लेकिन अब हमें यहाँ से चले जाना चाहिए। हेनरी जिम को बताता है कि यहाँ से चले जाने पर तुम एक भी दिन जिंदा नहीं रह पाओगे। इस दुनिया के सारे इंसान खत्म हो चुके हैं। हमें सेलेना और हैना की जरूरत है ताकि हम रिपोपुलेट कर सके, इसलिए अब तुम लोग यहाँ से कहीं नहीं जा सकते। ये बात सुनकर जिम समझ जाता है कि इन सोल्जर्स के इरादे ठीक नहीं हैं। वो जल्दी से सेलेना और हैना के पास जाकर उन्हें यहाँ से चलने के लिए बोलता है। वो तीनों वहाँ से जा ही रहे होते हैं, तभी हेनरी के सोल्जर जिम पर अटैक कर देते हैं और उसे कैद कर लिया जाता है। अगले दिन सोल्जर जिम को मैंसन से बाहर ले जाते हैं उसे मारने के लिए, लेकिन एक सोल्जर गलती से अपने ही बंदे पर गोली चला देता है, जिससे जिम को वहां से भागने का मौका मिल जाता है। जिम भागते हुए थककर नीचे गिरता है और वो देखता है कि आसमान में एक जेट फ्लाई कर रहा है, जिससे उसे इस बात की कंफर्मेशन हो जाती है कि दुनिया में अभी भी लोग जिंदा बचे हुए हैं। जिम रात को फिर से मेंशन की तरफ जाता है सेलेना और हैना को उन लोगों से बचाने के लिए। सबसे पहले जिम मेलर नाम के इन्फेक्टेड सोल्जर को आज़ाद करता है ताकि वो बाकी सोल्जर के लिए मुसीबत बन सके। यहाँ मेंशन में कुछ सोल्जर्स जो सेलेना और हैना पर नजर बनाए हुए हैं, अचानक मेलर उन पर अटैक कर उन सभी को इन्फेक्टेड कर देता है। सेलेना और हैना अपनी जान बचाकर वहां से भागते हैं। देखते ही देखते दो इन्फेक्टेड सोल्जर्स बाकियों को भी इन्फेक्टेड कर देते हैं और एक सोल्जर जो मेंशन से भाग रहा होता है उसका काम तमाम जिम कर देता है। इसके बाद वो सेलेना और हैना को ढूंढकर मेंशन से बाहर ले जाता है। हैना टैक्सी की ड्राइविंग सीट पर बैठती है, लेकिन हेनरी बैक सीट पर पहले से मौजूद है। इससे पहले वो जिम पर फायर करे, हैना टैक्सी को रिवर्स कर मेंशन के पास ले जाती है। तभी इन्फेक्टेड सोल्जर मेलर पीछे से ही हेनरी को पकड़कर मेंशन में ले जाता है। हैना जल्दी से जिम और सेलेना को टैक्सी में बिठाती है और वो लोग वहां से सेफली निकल जाते हैं। 28 दिन बाद दोस्तों हम देखते हैं कि जिम, सेलेना और हैना एक रिमोट एरिया कॉटेज में है और उन्होंने कपड़ों को स्टिचेस कर एक बड़ा सा मैसेज अपने लिए बनाया है। तभी हैना को एक फाइटर जेट की आवाज़ आती है और वो तीनों बाहर जाकर कपड़े को अच्छे से फैलाकर अपना मैसेज कंप्लीट करते हैं और जैसे ही उन्हें फाइटर प्लेन अपनी तरफ आता हुआ नजर आता है, वो तीनों हाथ हिलाकर पायलट का ध्यान अपनी तरफ करने की कोशिश करते हैं और उनका लिखा हुआ मैसेज पायलट को नजर आता है, जो है हेलो। सो दोस्तों इस तरह हमारी आज की कहानी ख़त्म होती है। उम्मीद करूंगा दोस्तों आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो। बाकी कमेंट कर आप बताओ आपको कौन सी मूवी का एक्सप्लेनेशन देखना चाहोगे। बाकी मैं मिलूंगा जल्दी एक और नई अमेजिंग कहानी के साथ। जब तक के लिए बाय बाय।